और अब खुश करने वाली खबर, chhattisgarh में शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया जल्द शुरू होने जा रही है। 33,000 शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया शुरू हो गई है। शिक्षा मंत्री brijmohan agrawal ने यह जानकारी दी है। ट्वीट के जरिए सोशल साइट एक्स पर उन्होंने लिखा है कि अब ये जो प्रक्रिया है वो शुरू होने जा रही है। 22,000 शिक्षकों का प्रमोशन भी होगा। 33,000 नए शिक्षक, 22,000 शिक्षकों का प्रमोशन। और अब बिलासपुर से आपको बता दें दिन की सबसे बड़ी खबर, चिल्ला मुबारक दरबार में बड़ी संख्या में महिलाओं और लड़कियों की तस्वीरें मिली हैं। अटल आवास में ये चिल्ला दरबार बना हुआ है। तस्वीरों पर क्रॉस के निशान लगे हैं। इन तस्वीरों का एक वीडियो सामने आया है। तस्वीरें मिलने के बाद मामला बेहद संदिग्ध, पुलिस अलर्ट है। एसपी ने जांच के आदेश दे दिए हैं। हिंदू संगठनों ने आरोप लगाया है कि यहां पर धर्मांतरण का खेल चल रहा था। बिलासपुर से बड़ी खबर, चिल्ला मुबारक दरबार में बड़ी संख्या में महिलाओं और लड़कियों की तस्वीर मिली है। अटल आवास में बना हुआ है चिल्ला दरबार।
कि एक अटल आवास पे, सरकारी अटल आवास पे एक मज़ार बना दिया गया है। उस मज़ार में सादिक खान और उनका पूरा परिवार झाड़ फूक का काम करता है और कहीं ना कहीं पे वो झाड़ फूक के नाम पे वो धर्मांतरण का भी बड़ा रूप लेते जा रहा है। क्योंकि जितने आप जब हम लोग अंदर वहाँ पे गए, अंदर जाके देखे तो अंदर पे आप देखेंगे हमारे साथ में बहुत सारी फोटोज़ वीडियोज़ है। जितने भी अवैध काम हो वो वहीं से ही संचालित हो रहे हैं। इसका साफ साफ।
पुलिस अधीक्षक कार्यालय में समाज सेवीगण उन लोगों ने जानकारी दी है मौखिक तौर पे कि कुछ फोटोग्राफ्स वगैरह एक जगह मिले हैं, तो उसकी जांच के लिए थाना प्रभारी को निर्देशित किया है। वो जाकर के चीज़ों की जांच करेंगे कि किन की फ़ोटोज़ हैं और क्यों वहाँ पर मिली हैं, और जो भी प्रकरण उन लोगों ने मौखिक रूप से जानकारी दी है उसकी जांच की जा रही है।
और सहयोगी उमेश इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं। उमेश, क्या क्या ऐसा मिला जो मामले को संदिग्ध, बहुत संदिग्ध बनाता है?
देखिए, सबसे पहले तो पीएम अटल आवास में जो गरीबों को रहने के लिए मकान मिला था उसमें एक दरबार नुमा गुम्बद बना दिया गया था धर्म विशेष के द्वारा, जहां तंत्र मंत्र की विद्याएं की जा रही थी। इस पूरे मामले को प्रमुखता से news18 ने दिखाया था, जिसके बाद नगर निगम ने एक्शन लिया और मोहलत दिया था कि वो अपने जो भी गुम्बद बनाया है या दरबार है उसको हटा ले। इस दौरान हटाने की कार्रवाई वो खुद से कर रहा था, लेकिन हिंदू संगठन के कुछ लोग जब वहां पर पहुंचे तो वहां पर देखने को मिला कि एक संदूक में कुछ फोटोग्राफ्स थे, न केवल एक दो फोटोग्राफ बल्कि 100 की संख्या में वो फोटोग्राफ्स थे और उन फोटोज में जो थे क्रॉस के मार्क्स थे, गोल घेरे के मार्क्स थे। तो कहीं ना कहीं इस पूरे मामले को लेकर जो विश्व हिंदू संगठन के जो लोग हैं उन्होंने थाने में आकर इस पूरे मामले की शिकायत की, एसपी से शिकायत की कि कहीं ना कहीं वो पूरा मामला संदिग्ध है, इसकी जांच की जाए। लिहाजा एसपी रजनीश सिंह ने इस पूरे मामले की जांच करने के लिए जो थाना प्रभारी है तोरवा थाना, उसको निर्देशित किया और देवरी खुर्द जाकर उस जहां पर मजार नुमा जो गुंबद बनाया गया था वहां पर पहुंचकर तस्दीक की गई। इसके साथ ही वेरिफिकेशन का काम किया गया। आपको बता दूं कि चौंका देने वाला मामला यह है कि कुछ ऐसे लोगों के फोटो जो मिले थे वहां पर, उनसे हमारी बातचीत हुई है और उनका ये कहना है कि ये फोटो उनके दरबार तक कैसे पहुंचा ये उन्हें नहीं पता है। ऐसे ही एक शख्स है दुर्ग के रहने वाले, उनका भी फोटो वहां पर मिला और उनसे भी फोन पर जब बात हुई तो उनका भी ये कहना था कि उनका फोटो इस दरबार बिलासपुर में कैसे पहुंचा उन्हें नहीं पता। तो कहीं ना कहीं ये पूरा मामला संदिग्ध है, आखिर इन लोगों के फोटो उस दरबार तक कैसे पहुंचे ये जांच के विषय है।
ये वाकई फोटो मिलना कहीं से इस तरह से ये अपने आप में बहुत पेचीदा और संदेहास्पद कर देता है। एक और अहम बात उमेश, कि किस तरह की हिस्ट्री रही है, जो बजरंग दल या हिंदू संगठनों से जुड़े लोग हैं उनका कहना है कि पहले भी इस तरह की शिकायतें, इस तरह की गतिविधियां वहां नजर आई हैं। उमेश?
बिल्कुल, देखिए देवरी खुर्द तोरवा थाना क्षेत्र का वो इलाका है जहां पर पीएम आवास बना है। अटल आवास के नाम पर कई गरीबों को आवास आवंटित किया गया है। ये बताया जा रहा है कि लगभग 400 आवास बनाए गए थे, जहां पर 275 में तो लोग रह रहे थे, लेकिन बाकी जो खाली पड़े हुए थे उसमें असामाजिक तत्वों का डेरा था, बाहरी लोगों की आमद थी और इसको लेकर वहां के स्थानीय लोगों ने कई बार शिकायत की, लेकिन उसके बावजूद उस शिकायत पर ध्यान नहीं दिया गया। लिहाजा जब इस पूरे मामले का परत दर परत News18 ने ग्राउंड जीरो पर जाकर खबर दिखाकर खुलासा किया, तब जो है निगम प्रशासन जाएगा और उन लोगों को नोटिस जारी किया गया। ये बताया जा रहा है कि असामाजिक तत्वों का वहां लगातार जमावड़ा रहता है, शराबखोरी वहां होती है, नशे का एक बड़ा अड्डा जो है वो देवरी खुर्द है।
ठीक,
ऐसे में वहां पर जांच की जानी चाहिए। फिलहाल देखना यह होगा कि पूरे मामले का उजागर होने के बाद पुलिस किस तरीके से एक्शन लेती है और क्या कुछ आगे कार्रवाई करेगी।
हाँ हाँ बिल्कुल। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद उमेश आपका इस तमाम जानकारी के लिए। सहयोगी उमेश विस्तार से जानकारी दे रहे थे। और अब खबर कोरबा से, जहां अवैध शराब बिक्री पर बड़ा एक्शन पुलिस ने लिया है। पुलिस ने कार्रवाई की है, अवैध शराब बेचने वाले दो लोग गिरफ्तार किए गए। इसके अलावा भारी मात्रा में अवैध शराब भी बरामद की गई है। कोरबा से ये बड़ा अपडेट हम आपको दे रहे हैं। लगातार पुलिस का एक्शन चल रहा है, अवैध खनन पर चल रहा है, अवैध जो अतिक्रमण किए जा रहे हैं उस पर चल रहा है, शराब की बिक्री पर भी, अवैध शराब की बिक्री पर भी एक्शन चल रहा है। शराबबंदी आपने देखा ये एक बड़ा मसला रहा है। अब कोरबा में अवैध शराब बेचने वाले दो लोग गिरफ्तार किए गए और भारी मात्रा में इनके पास से शराब बरामद हुई है।
कोरबा में अवैध शराब की बिक्री पर एक्शन हुआ है और भारी मात्रा में शराब बरामद की गई है। 2 लोग गिरफ्तार किए गए हैं। पूछताछ इनसे की जाएगी, किस ठेकेदार के यहां से, कहां से शराब लाकर कहां खपाने की इनकी तैयारी थी, किस तरह से बेचा करते थे और भारी मात्रा में शराब इनके पास से जब्त हुई है।